Good morning children, welcome you all to lesson two. आप सबको पार्ट दो में स्वागत है। तो बच्चों ये दोनों देखो कौन सा पिक्चर है, ये ग्रैंड पेरेंट्स, ये old old man and old woman, isn't it. इनको नाना नानी कहते हैं, है ना। ये नाना नानी कौन होते हैं बच्चों? आपको छुट्टियां मिलते कहाँ जाते हो? गांव। गांव में कौन रहते हैं? नाना नानी, इजंट it. और दादा दादी, है ना। आप सबको इंतज़ार करते हो ना छुट्टियां मिलने से, कब जाएंगे अपने दादा दादी या नाना नानी के पास। तो बच्चों नाना नानी मतलब कौन होता है? अम्मम्मा तातिया, तेलुगु में उनको अम्मम्मा तातिया बोलते हैं। फिर दादा दादी कौन होते हैं बच्चों? नानम्मा तातिया, है ना। तो बच्चों छुट्टी, when you'll get holidays, you'll be waiting for the holidays. Why? Because we love our grandparents very much, isn't it? And they also love us very much. So whenever we want any free time, we will be getting any holiday, we will be getting, will be trying to go to our grandparents' house. देखो इनमें से नानी है ना, दादी, दादी कौन होता है मैं बता दिया पहले, दादी मतलब नानम्मा, है ना। हम बहुत अपने दादी को, कोई है क्या को अपने दादी को चाहने वाला नहीं है? Anybody who there who doesn't love their grandmother? No, everybody, everyone loves the grandmother. So Hindi में पर नानम्मा को दादी माँ कहते हैं। तो दादी माँ कहाँ रहती है? गांव में रहती है, है ना। कभी कभी हमारे पास रहती है, फिर भी ज़्यादातर के बच्चों के दादी गांव में रहती है, क्योंकि हम इतना पसंद करते हैं। तो इसी के संबंध में आज हम अपना पाठ पढ़ेंगे, ठीक है बच्चों। तो दादी माँ हमको क्या क्या करती है, हमको क्या क्या <clears throat> खिलाती है, क्या क्या करती है, इन सभी के बारे में इस पाठ के द्वारा हम जानेंगे। तो बच्चों हाँ, ये दादी माँ ऐसी ममता मूर्ति है। ममता मूर्ति माने इतना प्रेम, इतना प्रेम हमको दिखाती है, हमको हमारे लिए जो कुछ ना कुछ छुपा के रखती है, है ना। जब हम कोई ए, को जब हम वहाँ जाएंगे दादी के पास, तो दादी माँ हमको किस तरह प्यार करती है, ये इस पाठ में पढ़ेंगे। तो आज का पाठ दूसरा पाठ है दादी माँ। इसके लेखक हैं श्री शिव प्रसाद सिंह जी। तो शिव प्रसाद सिंह जी वे अपने दादी माँ के बारे में वे बताते हुए इनको किस तरह प्यार किया, किस तरह अपना ममता, माने अपने जब उनको अपने पिताजी डांटते थे उनको किस तरह से उनकी रक्षा करती थी, कभी कभी पिटाई भी होती थी, जब उनको बुखार आने पर वो किस तरह उनकी सेवा की और उनके आजू बाजू बगल वालों रहते ना, उनको भी वो किस तरह मदद करती थी, ये सभी इस पाठ के द्वारा हम जानेंगे। तो ऐसे हुआ बच्चों, जब उनको चिट्ठी मिला है, चिट्ठी मतलब क्या होता है बच्चों, लेटर। तो अभी हम लोग को टेलीफोन है, सेल फोन है, ऐसे बता दबाने से हम तुरंत बात करते हैं। पर in olden days there were no phones, only letters. तो तब उनको चिट्ठी आती है, उनके कज़न ब्रदर थे जिसका नाम था किशन, उन्होंने एक चिट्ठी लाकर उनको दिया। जब वो चिट्ठी खोल कर पढ़, we'll open the letter and will read. उसमें क्या था, अब उनकी दादी माँ नहीं रही, मीन्स she passed away. यह बात दुखी हुआ है ना, it is very bad news isn't it. तो ऐसे ही उनके सामने उनके बचपन में से, when he was small, how his grandmother treated to him, this all he started remembering. Why? Because his grandmother was no more. So everything came in front of his eyes, all flashback. Means when he was small, what all things she did, how she loved him, what all things she did, these all came into his mind. तो लेखक ने अपनी दादी माँ से, अपनी दादी माँ बहुत वात्सल्यता दिखाती है। मीन्स वात्सल्यता means what children, she showed her all her love and affection towards him. लेखक के बीमार के समय वह बहुत सेवा करती थी। So when he was <clears throat> when he be when he got fever, what how did she served him, what how did वो किस तरह उनकी देखभाल की वो भी याद किया। और हर विषय में इसे बचाती थी। मैंने क्या बच्चों, जो अभी भी होता है ना, जब आप कुछ बदमाश काम करते हो तब आपकी माँ डांटती है या पिताजी डांटने को आती है, तो तुरंत बीच में दादी माँ आती है ना, she'll come in middle and she'll scold her son only. मैंने हर सन मैंने कौन, आपके पिताजी को, है ना, क्यों डांट रहे उसको, रहने दो ना, ऐसे बोलती है ना। हाँ, इसी तरह इनको ये याद आ गई। इसलिए लेखक को, that's why why because she helps in every aspect ना, without knowing anybody. She will hide some cook what all thing she has cooked, she will hide somewhere and without anybody she she'll be giving us to eat, isn't it. इसलिए we also love our grandmother, isn't it. इसी तरह लेखक को भी अपनी दादी माँ से बहुत प्यार था। दादी इसी वो भी ने दादी माँ क्या करती थी, आसपास के लोगों की सेवा करती थी। तो उनकी दादी माँ देखो कितनी ओल्डन डेज ना, सो what all things, suppose किसी को बीमार, अभी हम अस्पताल जाते हैं, पर पुराने ज़माने में हल्दी वगैरह ये सभी मिलाकर उनकी आजू बाजू लोगों को भी बहुत दे सेवा करती थी। देखो हमारी दादी माँ क्या करती है, रात के समय क्या सुनाती है, मीठी मीठी कहानियाँ सुनाती है। जब हमको नींद नहीं आता तो हम क्या करते हैं, हम अगर जाने से कहाँ सोते हैं, अपनी दादी के माँ के पास ही सोते हैं ना। तो दादी माँ हमको क्या करती है बच्चों, रात में परियों की कहानी, राजकुमारी की कहानी, है ना, राजा की कहानी, तो हर हमको जो चाहिए वही कहानी हमको सुनाती है। और वो कहानी सुना सुनते सुनते हमको इतनी अच्छी सुनाती है, just will go into a deep sleep, है ना। तो ये वो भी ऐसे कभी कभी भगवान की कहानियाँ सुनाती है। वो कैसे सुना, कहानी सुनाती है, विच गिव्स अस मॉरल. हमको वो सुनने से वो बोलती है ना, कहानी ऐसे होते हैं। देखो भगवान राम की कहानी, राम के बारे में बताती है, कभी कभी भजन सुनाती है, है ना, कभी कभी ऐसे गाने, कुछ ऐसे गाने बताती है जो हमको बहुत अच्छा लगता है। उसी के साथ क्या किसमें सहायता करती है दादी माँ, हमारे को पढ़ाई के समय भी हमको सहायता करती है, है ना। हमको जब कोई तकलीफ़ होती है पढ़ने में, तकलीफ़ होती है तो उसके बारे में भी हमको हमारी पढ़ाई में हमको सहायता करती है। तब जब हमारे भाई और हम आपस में लड़ते हैं किसी चीज़ के लिए, तभी भी हमको बिठाकर एक ही जगह पर बिठाकर हमको पढ़ने में सहायता करती है, है ना। जब हमको कुछ डाउट होता है, हम जाते हैं अपने मम्मी पापा के पास, उनको समय नहीं मिलता, इसलिए हम कहा दादी माँ उनके पास बिठाकर हमें क्या क्या पढ़ाई में भी सहायता करती है। वो पढ़ाई में भी नहीं, हम जो किसमें चाहिए उसी में सहायता करने के लिए तैयार हो जाती है हमारी दादी माँ। तो उसी तरह लेखक हमको इन लेखक को भी उनकी दादी माँ उनको किस तरह उनको आप उनके सामने बिठाकर पढ़ाती थी उसको याद आ गया। देखो वैसा ही नहीं अपने बेटा परिवार के साथ, परिवार में कोई भी समस्या, any problem in family comes, वो <clears throat> गम घर घर की बड़ी है ना, तो क्या करती है, किसी को कुछ भी तकलीफ़ नहीं होने देती है। वो भी घर में कोई भी समस्या आने पर वो बैठकर चर्चा, she discuss everything and she is she is just like a strength in the family and she won't allow anybody to go down. Just she gives courage, she supports, she gives her strength, she gives the support to the family to not go into any uh, depression like that. So that and in a, what in what way she can help, she'll be ready to help so that we can come out of that problem. इसी तरह लेखक के घर में भी जब कोई समस्या आया तो उनको किस तरह के बाहर निकाला वो उनकी याद आ गई। ये भी नहीं है, देखो वो ऐसे वह सुनाती है हमें, जिससे हम सुनकर कभी कभी चुटकुले सुनाती है कभी कभी ऐसे मजाक भरी कहानियाँ सुनाती है, जब उनके बचपन में कैसा था, है ना। तो अभी हम ब, ब, बड़े होने से आपके पिताजी बोलते हैं ना या मम्मी बोलती है कि when we are small we do like that we like that we do उसी तरह दादी माँ भी जब उनके बचपन में क्या क्या हुआ वो भी ऐसे बताती है, उनको सुनने से ही हमको हंसी आती है है ना। तो कभी कभी हमको हंसी भरी चुटकुले सुनाती है तो कभी कभी मज़े भर मज़े भर के कहानियाँ सुनाती है, जिससे हमको सुनकर बहुत मज़ा आता है। तो बच्चों, इस तरह हम कह सकते हैं कि देखिए दादी माँ हमको किस तरह सहायता करते साथ में बच्चों, जब हम गाँव जाते हैं तो ऐसे पकवान बनाती है, ऐसे पकवान बनाती है जिसका इतना स्वाद होता है। क्योंकि ना पुराने ज़माने में किस पे पकाते थे बच्चों, चूल्हे। अभी उनकी हम हमारे पास गैस स्टोव है ना, वहाँ नहीं था। तेलुगु में कर्रपोयलू बोलते हैं ना, उसी तरह वहाँ पे ऐसे स्वादिष्ट भोजन बनाती है और तरह तरह की मिठाइयाँ, क्योंकि अभी हमारे शॉप में मिलता है बर्गर, पिज़्ज़ास वगैरह वगैरह, वो तो पर हाथ से बना हुआ खाना, वो भी दादी माँ दादी माँ के द्वारा बना हुआ खाना पूछो मत, इतना स्वाद भरा होता है कि हम उसको छोड़ते नहीं। क्योंकि हम जा प्यार क्यों इतना टेस्ट होता है बच्चों, उनमें से सारा वो नहीं है, वो पाउडर ये पाउडर वो नहीं, वो ऐसा है नहीं, प्यार भरी ममता भरी से पकाती है ना कि मेरा पोता खाएगा, मेरी पोती खाएगी, है ना। इसलिए वो जो भी दादी माँ का बनाया हुआ हाथ का खाना इतना स्वादिष्ट होता है कि हम उसको चाटते ही अपनी उंगलियां चाटते भी रह जाएंगे, है ना। तो इस तरह ये भी बात लेखक को याद आ गई कि अरे मेरी दादी माँ मुझे वो बनाकर खिलाती थी, ये बनाकर खिलाती थी। हम भी बोलते हैं ना, दादी माँ मुझे वो चन बना कर दो, ये बना कर दो, हम कहते हैं ना, है कि नहीं बच्चों? Will tell no, granny I want that, please cook for me, we will tell no like that. उसी तरह लेखक को भी अपनी दादी माँ उनको क्या क्या बनाकर पकाती थी। उसी तरह शॉपिंग, शॉपिंग माने क्या होता है, मतलब बच्चों दुकान वो जाते हैं, वो बोलो हाँ हम वो चिट्ठी लिखते हैं, हम फ़ोन करेंगे कि दादी माँ हम आ रहे हैं, तो क्या करती है सबसे पहले कहाँ चली जाती है बच्चों, बाज़ार, है ना। She goes for market and what all things we want she will buy for us, isn't it. क्या क्या चाहिए हमको, कभी कभी कपड़ा लेकर खरीद कर छुपा देती है ताकि कोई ना देखे, है ना। वो फिर स्वीट्स होता है, चॉकलेट्स होते हैं और कुछ भी हम उनको क्या पसंद है, है ना, क्या पसंद है, गुड़िया खरीदती है क्या <clears throat> और हमको जो खेलने जो भी चाहिए वो हमको तो तुरंत बाज़ार चली जाती है, बिना कुछ कहे चली जाती है और हमको अब सब कुछ खरीद कर हमारे आने की इंतज़ार करते। She waits for us for buying all things here. लेखक को भी ये बात आ, याद आ गई जब उनकी दादी माँ उनको जाने के पहले क्या क्या खरीद कर उनके पास रखती थी। तो बच्चों, इसी तरह दादी माँ हमको किस प्रकार की हर तरफ से एक तरह in all ways, in every aspect she'll be ready for us, for why she loves us so much. Now, so in that way she loves us, we love her too, isn't it? वो हमें ज़्यादा पसंद करती है और हम भी उनको बहुत पसंद करते हैं। तो बच्चों, तो इस पाठ के द्वारा हम लेखक ने अपने बचपन में उनकी दादी माँ की याद आ गई और उनको किस प्रकार की सहायता करती थी, ये सभी उनको याद आ गया। तो बच्चों, अभी क्या होता है उनके स्वभाव के बारे में, वो कैसी थी, वो क्या क्या करती थी, वो देखिए बच्चों, अभी हम आ, कुछ भी हो दवाई के लिए जाते हैं, पर दादी माँ को क्या होती है, ये छोटी छोटे देखो हल्दी जैसा या हल्दी जैसी चीज़ें, turmeric, this all powders will be there, pepper, this खांसी हो जाने से वो सभी दवाई के और इसमें थोड़ा शहद डालकर, तो क्योंकि उनको मालूम है वो खांसी के लिए बहुत अच्छा होता है। इस तो बच्चों, इस पाठ के द्वारा जब लेखक को मालूम हुए कि उनकी दादी माँ की मृत्यु हो गई, तो उनके सामने दादी की यादें ताज़ी हो गई। मैंने मैं अभी समझाया ना, जो बातें पूरी अपने बचपन में उनकी यादें जो आ गई उनके सामने, और उनसे बचपन की स्मृतियाँ, गंधपूर्ण झाग भरे जलाशयों में कूदना और बीमार होने पर दादी का दिन रात उसकी सेवा करना, किशन भैया की शादी पर औरतों द्वारा किए जाने वाले गीत और अभिनय के समय चादर ओढ़कर सोना और पकड़े जाने पर दादी माँ गीली धोती पहनकर कर दिया हुआ जला कर हाथ जोड़कर बैठना आदि भी याद आ जाती है। तो गांव में पानी में पॉन्ड्स होते ना बच्चों, तालाब छोटे छोटे, उनमें से कूद कर तैयार होने से, पानी में रहने से क्या होता है, बीमार पड़ जाएंगे ना। तो ये सारी बातें उनको याद आ गई है। तो अगले भाग में दादी के स्वभाव के बारे में पढ़ेंगे। धन्यवाद।